राहूल उबैसी जी अगलेज क्या दिक्कत है बताओ क्या बात हैं? किसलिए तुम यहाँ पर आई हुई हो और तुमारे साथ में यह गाओं के लोग भी आई हुई हैं? मोदी जी मैं आपको क्या बताओ? मैंने उबैसी जी ने अगलेज ने और सिद्दू जी ने आपस में मिलके टमाडर की खेती की थी और उस खेती में सिर्फ यह तीन ही टमाडर पैदा हुई हैं? अब आपी बताएं मोदी सर जी हम चार लोग इन तीन टमाडर का किस तरीके से बढ़वारा करें? चलो राओन मैं इस बाद से सहमत हूँ लेकिन ये तो बताओ तुम चार लोग तो टमाडर का बढ़वारा करने के लिए आए हो लेकिन ये साथ में राजनास सिंग जी, लानू जी, अमिसा जी, केजरिवाल जी ये क्या करने के लिए आएं? अरे मोधी जी, ये सब लोग ये देखने के लिए आएं कि आप तीन टमाडर को चार जगा किस तरीके से बाटेंगे? मोधी जी, सिद्धू जी बिल्कुल सही कह रहा हैं, मैंने अभी नितिश कुमार जी से पूचा, वो भी ये कह रहा हैं कि हम तो ये देखने के लिए आएं कि मोधी जी इन तीन टमाडर का चार जगा बढ़वारा किस तरीके से करेंगे? तो योगी सब इस्पेक्टर जी इसमें दिक्कत क्या है? तीन टमाडर को काट के चार जगा बराबर बाट दो? मोदे जी में दिक्कत तो यही है हमें टमाडर को काटना नहीं है पूरा का पूरा तमाडर आपस में बाढ़ना है लेकिन उबैसी जी ऐसे कैसे हो सकता है तीन टमाडर है तुम 4 लोगो 4 लोगों ने मिलके खेती की थी जब 3 टमाडर पैदा हुए है तो चार जगा पूरे पूरे कैसे बढ़ सकती हैं डमाडर को काटना तो पड़े गाई अरि मोधी सर जी अगर हमें डमाडर को काटना होता तो आपके पास बटबारा करने के लिए क्यों आते हम खुद ही बटबारा कर लेते मोदी सर जी अगलेज बिल्कुल सही गह रहा है आप इस तरीके से टमाडर को बाढ़ दो कि चारों लोगों पर पूरा पूरा टमाडर आ जाए सिद्धर मन्या जी ऐसे कैसे हो सकता है भाइसे मोदी जी एक बात कहूं एक टमाडर आप अपने पास से खरीद कर दे दो फिर चार टमाडर हो जाएंगे चारों को एक एक टमाडर बाढ़ दो अरे राजनास सिंग जी बेफालतू की बात करते हो इतना महेंगा टमाडर बिकराज 400 रुपे किलो मोदी सर जी अपने पास से क्यों खरीद कर देंगे अरे हमेसा जी जगड़े को निप्टाने के लिए बढ़बारा तो करना ही पड़ेगा मोदी जी लालू जी बिल्कुल सही कह रहे है टमाडर अपने पास से खरीद कर दे तो नितीज कुमार जी अगर तुमें इतनी ही बो थी तुम मेरे पास आई ही क्यों तुम खुदी गाओं वाले लोग मिलकर एक टमाडर खरीद लेते और इन चारों में बाढ़ देते मोदी सर जी आप ही बताओ हम आम आदमी इतना महेंगा टमाडर कैसे खरीद लिंगे 400 रुपे किलो टमाडर फिक रहा है चलो सब इस्पेक्टर योगी जी एक टमाडर खरीद कर ले आओ इन चारों में पूरा पूरा बाढ़ दो और भाई लोगो वीडियो को लैक करो चैनल को सब्सक्राइब करो तो क्या करूँ मोदी जी काम करना सुरू करूँ आपके घर पर आप अपने घर का निर्माड अपने हाथों से कर रहे हैं और आपने मुझे मज़े मज़े मज़दूरी के लिए बुलाया था मैं देखो सही टेमपर आगया काम सुरू करूँ गया इट लाओं योगी जी मैंने कहा था कि सुबही साथ बज़े आ जाना लेकिस साथ बज़ के तीन मिनट हो गए तीन मिनट लेट हो तुम इसलिए मैं तुमें का अपने काम पर नहीं रखूँ गा मैंने अपने घर का निर्मान शुरू कर दिया है मुझे अपने इस घर के निर्मान के लिए ऐसे मज़़ूर चाहिए जो टेमपर आए और टेमपर मैं उनकी चुट्टी करूँ जो भी यहाँ पर मज़़ूर देर से आएगा उसका यहाँ पर कोई काम नहीं मौधी जी मैं तो काफी देर से कड़ा हूँ मुझे तो काम पर लगाओ मैं तो साथ बजे से पहले ही आ गया हूँ राहूल तुम थोड़ी देर बैटो मैं तुमसे बाद में बाद करूँगा केज निवाल जी जरह इंट लाना कितनी देर से मैं देख रहा हूँ आप खड़े हुई हो इंट मुझे नहीं दे रहे हो देखो दीबार के उपर सीमेंट सूखा जा रहा है इंट तो मुझे मैं इंट लगाँ यहाँ पर मुझे मजदूरों में सबसे अच्छी मजदूरी सिर्फ अग्लेज करता है अग्लेज का काम मुझे बहुत पसंद आता है मोधी जी आपने बताया नहीं मैं यूही खड़ा रहू या दूसरी जगा काम करने के लिए जाओ मेरे पास इतना बक्त नहीं है मैं खाली अपना टेम बरबाद करू इतनी देर में मैं दूसरी जगा मसदूरी करके कापी रुपिया कमा लूँगा राहूल मैंने तुमसे जाने के लिए तो नहीं कहा तुम रुको तो थोड़ी दिर लालू जी तुम कैसे करे हुए हो तुम बिल्कुल अच्छा काम नहीं कर रहे हो लालू जी तुम्हारी जगा पर मैं राहूल को मसदूरी पर रख लेता हूँ तुम्हे निकाल देता हूँ मसदूरी से वैसे मोदी जी एक बात कहूँ ये लालू जी मेहनत तो बहुत कम करते है इस घर के निर्मार में अकेले मुझे ही सबसे ज़्यादा मेहनत करना पड़ लई है इन लालू जी को और केजरी बाल को निकाल कर राहूल भाया और योगी जी को काम पर लगा लो अगलेस तुम बीची में बोलने बाले कौन होते हो तुम जैसे कौन सा ज़ादा काम करते हो बेबालतू की बात करते हो ये बात मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई लालू जी देखो ये अकलेस मुझे और आपको मोधी जी से निकालने की बात कर रहा है काम से मोधी जी ये एक बात बताओ हम क्या अगले से कम काम करते हैं आप हमें ऐसे काम से नहीं निकाल तकते हैं अगर मुझे काम से निकाल ले हो चलो मैं निकल जाता हूँ लेकिन मैंने जो दस दिन का काम किया है वो मुझे अभी यहीं का यहीं पैसे चाहिए पैसे की बात करती हो लालू जी अभी मुझे काम से तो अटने दो तुरंट मैं तुम्हें पैसे देऊंगा नहीं मोधी जिए मुझे पैसे तो अभी चाहिए नहीं तो मैं काम से नहीं अटूंगा जब आ करता रहूंगा और वाई लोगो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो लेकिन मोधी सर्चीज में हमारी क्या गलती थी जब बारिस होने लगी बारिस की बज़े से लेट हो गए हम अब तो हमें क्लास के अंदर दाखिल हो जाने दीजिए बहुत देर हो गई हमें स्कूल के पाहर करे करे अगलेस तुम सब लोग 10 मिनट नहीं 15 मिनट नहीं पूरा एक गंड़ा लेट आए हो इसके लिए तुम्हें तोपनिसमेंट मिलेगा ही मिलेगा इसलिए एक गंड़ा तुम लेटा आयो और एक घंटा आप तुम बाहर ख़़े रहो क्लास के लेगन म बार बार इसमें घड़ा कर दिया, बिगा दिया, राजनास सिंग जी खड़ा तो होना पड़ेगा, आगे के लिए तुम ध्यान तो करोगे, जल्दी तो स्कूल आओंगे, अरे बार इस तुम सब लोगों के लिए थोड़ी थी, बार इस तो मेरे लिए भी थी, अंदर देखो हमिस्ता जी बैटे, बो तो सुबही आगा हैं स्कूल, मोधी जी बार करे करे पैर दर्द करने लगे, और उपर से आपने हम सब लोगों के हाथ उपर करा दिये, ऐसे हम कब तक करे रहेंगे, अब हमें क्लासरूम के अंदर दाखिल कर लीजिए, कल से हम लेट नहीं आएंग योगी जी तुम तो बोलो हमत, चलो आस तो बारेज हो रही है, जब बारेज भी नहीं होती है, तुम तो फिर भी लेट ही आती हो स्कूल, मोधी जी बारेज में बार करे करे टंड लगने लगी, अब तो क्लासरूम के अंदर दाखिल कर लो, सच सच बताओ तुमें स्कूल आने में देर क्यों हुई क्योंकि बारेस को तो शुरू हुई भी अभी पंदरा मिनट हुई तुम सब लोग एक गंड़ा लेट हूँ ऐसा कैसी हो सकता है मौधी जी मैं आपको क्या बता हूँ ये सिद्धा रमया जी है इन्होंने का कबड़ी का एक गेम कर लेते हैं उसके बाद स्कूल चलेंगे खेल खेलने लगे उसी में देर हो गई मैं तो केजरी बाल जी पहले ही समझ रहा था कोई ना कोई तो बज़े हुई है जिसकी बज़े से तुम सब लोग इतनी लेता है हो मुझे ये बताओ तुमारे लिए पढ़ाई जरूर ही है या कबड़ी का खेल जरूर ही है क्यों सिद्धा रमय्या जी तुम तो स्कूल में देर से आई आए इन सब लोगों को भी देर से ला रहे हो मुझे सर जी मैंने सोचा थोड़ा सा खेल कूद लेते है सुबह सुबह हाथ पायर मजबूत रहेंगे इसलिए हम लोग कबड़ी का खेल खेल ले लगे खेलते खेलते दोड़ी देर हो गई फिर भारे सुरू हो गए इसलिए हम देर से आए मैं तो किसी की बातों में आऊंगा ही नहीं, कल सीधा स्कूल आऊंगा, ना कोई खेल खेलूंगा, ना कुछ खेलूंगा, मोती जी मुझे क्लासरूम के अंदर ले लो, और भाइलों को वीडियो को लेक गरो, चैनल को सब्सक्राब गरो